सो डेवलपर्स, React JS के इस पार्ट में हम लोग एक छोटी सी एप्लीकेशन बनाएंगे। ये एप्लीकेशन आपको इंटरव्यू के अंदर भी हेल्प करेगी और React JS सीखने के अंदर भी हेल्प करेगी। आप, आप बोलोगे इंटरव्यू के अंदर ये वाली स्टार्ट स्टॉप वॉच और छोटी सी एप्लीकेशन कैसे हेल्प करेगी? आजकल ना मैं बहुत देख रहा हूँ इंटरनेट के ऊपर और डायरेक्टली ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि एक स्टार्ट स्टॉप वॉच या फिर एक स्टॉप वॉच बना के दिखाओ React JS के अंदर। अब ऐसा क्यों बोलते हैं? बिकॉज इस एक छोटी सी एप्लीकेशन के अंदर रिएक्ट के और जावास्क्रिप्ट के काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट कवर होते हैं। तो बस एक प्रोग्राम बनाना है और सामने वाले को पता चल जाएगा आपको कितनी React JS आती है, कितनी जावास्क्रिप्ट आती है, कितना आप अच्छा कोड लिख रहे हो, ठीक है। सो एक चीज़ तो ये हो जाएगी और सेकंड चीज़ ये है कि आपको छोटी सी एक एप्लीकेशन भी सीखने को मिल जाएगी और आपका ब्रशअप हो जाएगा React JS। काफ़ी सारी चीज़ें यूज़ होंगी इसके अंदर, स्टार्ट टाइम यूज़ होगा, टाइम इंटरवल यूज़ होगा, क्लियर टाइम इंटरवल यूज़ होगा, स्टेट्स भी यूज़ होंगी, सीएसएस भी यूज़ होगी। सो सब कुछ देखते हैं। सो, पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ कि फंक्शनल कैसे कर रही है, बाद में सारा का सारा कोड हटाऊंगा और दोबारा से सारा का सारा कोड करूंगा। जब मैं स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे एक टाइमर चलना स्टार्ट हो जाता है, हर सेकंड के बाद में एक एक पॉइंट बढ़ना शुरू हो जाता है। अगर आप इसको स्टॉप कर दोगे तो यहाँ पे स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। और जब आप लोग इसको रीसेट पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पे फिर से ज़ीरो पे सेट हो जाएगा, फिर से स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। जैसे स्टार्ट कर सकते हो तो इसका कलर अलग हो जाएगा, इसका ये पता चल जाएगा कि ये वॉच स्टार्ट हो चुकी है। और चाहो तो इसका कलर आप कुछ भी कर सकते हो सीएसएस से, जस्ट मैंने यहाँ पे ब्लू कलर कर दिया और जो आपको कलर दिख रहे हैं वो कर दिया। सो यही हम लोग बनाते हैं और स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं जब कोड है ना इसको सब कुछ हटा देता हूँ। ज़्यादा बड़ा कोड भी नहीं है, अगर आपको लग, देख के लग रहा हो कि नहीं यार काफ़ी बड़ा कोड है, इतना बड़ा भी नहीं है। सारी चीज़ें हटाते हैं, फिर सब कुछ दोबारा से बनाएंगे ताकि आपको स्क्रैच से सब कुछ देखने को मिले। और यहाँ से भी सारे के सारे बटन एंड टेक्स्ट हटा देते हैं और सीएसएस भी हटा देते हैं। ऑलराइट, तो सारा का सारा कोड क्लियर हो चुका है। अब अगर हम लोग देखते हैं, हमें जस्ट लिखा आता है एक छोटा सा text start stop watch. Directly कुछ लोग इसको स्टॉप वॉच भी बोलते हैं, वो आपकी मर्जी है, आप जो भी मर्जी बोलना चाहो उसको, ये बड़ी चीज़ नहीं है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, कुछ टेक्स्ट वगैरह लेता हूँ। यहाँ पे लेता हूँ एच वन और यहाँ पे स्टार्टिंग का टाइम डालता हूँ मैं ज़ीरो। उसके बाद में मैं यहाँ पे कुछ बटन्स लेता हूँ, बटन लिया और इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ स्टार्ट। फिर स्टार्ट के साथ में हम लोग दो बटन और लेंगे, स्टॉप एंड क्या हो गया, स्टॉप एंड रीसेट।
ओके, सो अब आप देखोगे क्या मिल रहा है हमें, जस्ट सिंपल बटन और एक ज़ीरो दिख रही है एच वन टैग के अंदर। सो, इनको चेंज करेंगे धीरे धीरे। सबसे पहले मैं एक स्टेट लेता हूँ जिसके अंदर हम लोग ये वाला टाइमर लेंगे, ठीक है। सो, मैं यहाँ पे लेता हूँ कॉन्स्ट वॉच, कुछ भी नाम रख सकते हो स्टेट कोई ज़रूरी नहीं है कि आप जो मैं नाम रख रहा हूँ वही रखो। सेट वॉच और यूज स्टेट के अंदर बाय डिफॉल्ट इसके लिए रख देंगे हम लोग ज़ीरो। और अब मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ इसको, यूज़ कर लेता हूँ इसको वॉच को, ठीक है। अभी भी आपको जीरो दिखेगा बिकॉज अब ये स्टेट से आ रहा है डेटा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, तीन छोटे छोटे फंक्शन बनाता हूँ, स्टार्ट वॉच के लिए, स्टॉप के लिए और रीसेट के लिए। सो मैं ऑन क्लिक लूंगा, यहाँ पे लिखूंगा स्टार्ट वॉच, देन अच्छा कॉन्स्ट ले लेता हूँ मैं इसको, एक कॉन्स्ट स्टार्ट वॉच, एक एरो फंक्शन बना लेते हैं और यहाँ पे हम हमारा कोड करेंगे। सेम इसी तरीके से मैं यहाँ पे दो फंक्शन और कॉल करता हूँ, वो रहेगा stop watch and last one is reset watch. तो इनके नाम से भी हम लोग फंक्शन बना सकते हैं, कॉन्स्ट स्टॉप वॉच, ये भी एरो फंक्शन रहेगा एंड इसको कॉपी कर लेते हैं, लास्ट वन भी बना लेते हैं विच इज रीसेट वॉच, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा हम लोग डबल टी लग गया, यहाँ पे एक टी मैं हटा देता हूँ। ओके, सो अब हम लोग क्या करते हैं, एक सेट इंटरवल लेते हैं। आपको मैं ये भी बताऊंगा आप लोग कहाँ कहाँ पे गलतियां कर सकते हो, बिकॉज वो पता होनी चाहिए कि यार ये चीज़ मैं कहीं गलत ना कर दूँ ना। सो, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे जैसे स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पे इसकी स्टेट अपडेट हो जानी, होनी शुरू हो जानी चाहिए और वन सेकंड के बाद में एक एक पॉइंट बढ़नी चाहिए, ठीक है। सो, मैं यहाँ पे सिंपली क्या करूँगा, यहाँ पे लेता हूँ सेट इंटरवल, और सेट इंटरवल बेसिकली एक कॉल बैक फंक्शन लेता है जिसके अंदर हम लोग एक कॉल बैक फंक्शन लेंगे, दो पैरामीटर लेते हैं, सेकंड के अंदर टाइमर, हमें हर एक सेकंड के बाद में बढ़ाना है और बढ़ाना क्या है, हमें सेट वॉच करना है। तो अब आपको ये चीज़ लग रही होगी कि ठीक है ये बिल्कुल परफेक्टली काम करेगा, इसमें कोई दिक्कत आएगी नहीं। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, वॉच प्लस वन, यानी कि जो करंट वैल्यू है उसके अंदर प्लस वन कर देता हूँ, ठीक है। तो ये ठीक ठाक काम करेगी। सो लेट्स सी ये क्या काम करती है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये वन पे पहुंची और ये रुक गई। अब, अब ये क्या हुआ, देखो इसका रीज़न ये रहा ना, मैं आपको बताता हूँ। हर एक सेकंड के बाद में इसको अपडेट करने की सोचता है, बट यहाँ पे स्टेट एसिंक तरीके से बिहेव कर रही है, इसको अपडेटेड स्टेट मिल ही नहीं रही, इसको हर बार जीरो ही मिल रही है। ओके, तो आप बोलोगे इसको हम लोग किस तरीके से हैंडल कर सकते हैं। इसको यहाँ पे सेट स्टेट आपको ऐसे यूज़ नहीं करना है, सेट स्टेट आपको कैसे यूज़ करना है मैं आपको बताता हूँ। सेट वॉच एंड उसके बाद में इसको एज ए कॉल बैक फंक्शन इस तरीके से यूज़ करोगे आप, ठीक है। यहाँ पे सो, यहाँ पे आप लिख सकते हो कुछ भी, लेट्स से यहाँ पे ले लेते हो x और जो रहेगा x प्लस वन, इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। सो, अब हम लोग इसको ट्राई करते हैं। यहाँ से मैं कोड इसको हटा देता हूँ एंड uh, इसको मैं एक बार के लिए रिफ्रेश करता हूँ। जैसे मैं स्टार्ट पे क्लिक करूँगा, अब आप देखोगे ये वन सेकंड के बाद में वैल्यू uh, इंक्रीज हो रही है वन वन करके, ठीक है। अब इसको स्टॉप कैसे करेंगे? अब देखो हमने यहाँ पे टाइम इंटरवल लगा दिया, बिकॉज टाइम इंटरवल क्या करेगा, एक सेकंड चेक करेगा, उसके अंदर बढ़ा देगा। अब इस टाइम इंटरवल को रोकेंगे कैसे, बिकॉज इसका स्कोप तो इस फंक्शन के अंदर है, इस फंक्शन से बाहर तो है ही नहीं। सो देखो उसके लिए क्या कर सकते हो आप लोग, आपके कंपोनेंट के बाहर ही या तो आप एक स्टेट ले लो कंपोनेंट के अंदर, या फिर आप कंपोनेंट के बाहर एक वेरिएबल ले लो, ठीक है। मैं यहाँ पे लेता हूँ एडजस्ट इंटरवल और इसको मैं लगाता हूँ बाय डिफॉल्ट अनडिफाइंड, ठीक है। और इस अनडिफाइंड को जो सेट टाइम इंटरवल है ना, इसके अंदर साइन कर दूंगा मैं इस तरीके से, ठीक है। और अब जो ये सेट टाइम इंटरवल है इसको मैं स्टॉप वॉच के अंदर आ, वो कर दूंगा, क्लियर कर दूंगा। सो यहाँ पे जावास्क्रिप्ट का एक फंक्शन होता है क्लियर इंटरवल, और उसके अंदर मैं यहाँ पे इसको एडजस्ट इंटरवल को डाल देता हूँ, ठीक है। सो now let's see कि स्टॉप हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है। सो एक बार फिर से रिफ्रेश करेंगे, बाद में रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं पड़ेगी बिकॉज अभी हम लोग साथ साथ में कोड कर रहे हैं। सो मैं जैसे इस पर क्लिक करता हूँ, ओके, सो लेट्स चेक कि कहाँ इशू आया है। अच्छा, ये कांस्टेंट बना दिया हमने। सो आप इसको क्या कर सकते हो, लेट या फिर वॉर ले लो, लेट भी ले लोगे तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम है नहीं। सो इसको रिफ्रेश करा, जैसे मैंने स्टार्ट करा इसने इंक्रीज होना स्टार्ट हुआ, और अब मैं इस पर स्टॉप पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैंने स्टॉप पे क्लिक करा, ये स्टॉप पे यहाँ पे रुक गया है, ठीक है। ये इसका फीचर भी हमें इतना ही करना है कि यहाँ पे आ, ये वो हो जाए, रुक जाए। बट यहाँ पे एक प्रॉब्लम आएगी आपको। लेट्स से कि आपने यहाँ पे एक बार क्लिक कर दिया सेट टाइम इंटरवल के ऊपर, ठीक है, और आपने इसको इसके ऊपर फिर से एक बार क्लिक कर दिया, तो एक देख एक चीज़ देख रहे हो ये किस तरीके से डबल डबल करके बढ़ रहा है। फिर तीन बार क्लिक कर दोगे तो और तेजी से बढ़ना शुरू हो जाएगा, और जब स्टॉप पे क्लिक करोगे तो प्रॉपरली रुकेगा भी नहीं, ठीक है। तो इस चीज़ को कैसे हैंडल कर सकते हैं उस चीज़ के लिए, बिकॉज एक बार जब स्टार्ट हो चुकी है तो इसको हम लोग डिसेबल कर देंगे, ठीक है। सो अब हम लोग ये चीज़ देखते हैं।
यहाँ पे लिखेंगे डिसेबल, बट डिसेबल के अंदर वैल्यू क्या डालेंगे ये मैटर करता है। सो, यहाँ पे एक और स्टेट लेनी पड़ेगी हमें, और लेट से मैं स्टेट का नाम ले लेता हूँ कॉन्स्ट स्टार्टेड। ये कहाँ लिखना शुरू कर दिया मैंने, हाँ यहाँ पे ठीक है, const started set started and by default use effect में रहे, use effect not use effect, use state, use state में रहेगा ये फॉल्स, ठीक है। सो स्टार्टेड के ऊपर मैं चेक कर लेता हूँ कि ये बटन है ना डिसेबल रहेगा तो अब ये डिसेबल रहेगा, बट डिसेबल नहीं रहेगा, और जैसे ही इसकी वैल्यू ट्रू हो जाएगी डिसेबल हो जाएगा। सो, जैसे ही हमारा ये वाला फंक्शन कॉल होता है हम इसको यहाँ पे ट्रू कर सकते हैं एंड अब देखते हैं हमें क्या मिलता है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे स्टार्ट वॉच हो चुकी है और ये डिसेबल हो चुका है। इस पर मैं बटन पे क्लिक करने की भी कोशिश करूँगा तो यहाँ पे क्लिक भी नहीं करेगा और स्टॉप पे प्रॉपरली बंद भी हो रहा है। बट अब स्टार्ट कैसे करेंगे इसको, जब हमने स्टॉप पे बंद ही कर दिया तो अब हमें यह करना पड़ेगा, सेट स्टार्ट को फिर से फॉल्स करना पड़ेगा जैसे ही हम लोग स्टॉप वॉच को स्टॉप करते हैं। तो इसको हम लोग फॉल्स भी कर देंगे एंड अब देखते हैं, फिर रिफ्रेश करेंगे, स्टार्ट करा, टाइम बढ़ना शुरू हुआ, स्टॉप करा, यहाँ पे रुक गया, फिर से स्टार्ट करा और ये फिर से वहीं से स्टार्ट हो जाएगा। जब तक रीसेट नहीं करेंगे तो जीरो नहीं होगा, ठीक है। ऑलराइट, सो अब हम क्या करते हैं कि रीसेट बटन वाली फंक्शनैलिटी लगाते हैं। सो रीसेट बटन के ऊपर सबसे पहले हमारा काम क्या होगा कि जो वॉच है ना, जो हमने यहाँ पे इंक्रीज करी है, इसको हम लोग जीरो सेट करेंगे। तो मैं यहाँ पे सिंपली करता हूँ सेट वॉच जीरो, ठीक है। ये जीरो तो कर दिया, लेकिन जीरो करने से क्या हमारा काम चल जाएगा? एक्चुअली नहीं चलेगा। आ, मैं एक बार फिर से करवा के दिखाता हूँ आपको। जैसे मैंने करा ना, यहाँ पे स्टार्ट करा, आप यहाँ पे देख सकते हो, रीसेट कर दूंगा, जीरो हो जाएगा, बट ये स्टार्ट फिर से जीरो से स्टार्ट हो गया। जैसे करूंगा फिर से जीरो से स्टार्ट हो जाएगा। अब ऐसा क्यों हुआ? बिकॉज सेट टाइम इंटरवल तो अभी भी मेमोरी के अंदर है ना, ये तो बैकग्राउंड में भी चल ही रहा है, इसको भी यहाँ पे भी क्लियर करना पड़ेगा। तो एडजस्ट टाइम को हमको यहाँ पर भी क्लियर करना पड़ेगा और स्टार्ट जो हमारा स्टार्ट स्टॉप है डिसेबल बटन वाला, उसको भी यहाँ पे हमें यूज करना पड़ेगा, ठीक है। सो अब हम लोग फिर से एक बार देखते हैं कि क्या परफेक्टली सब कुछ काम कर रहा है। रीसेट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। अच्छा, रिफ्रेश करना पड़ेगा इसको एक बार के लिए, ठीक है। स्टार्ट पे क्लिक करा, परफेक्टली काम कर रहा है। स्टॉप करा, ठीक है। रीसेट करा, क्लियर हो गया। स्टार्ट करा और ये फिर से काम कर रहा है। डायरेक्टली रीसेट करेंगे तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। सो अभी परफेक्टली काम कर रहा है, बस अब हमें थोड़ी सी स्टाइल करने की ज़रूरत है, तो हम लोग थोड़ा स्टाइल ऐड करते हैं इसके ऊपर अब। ऑल राइट, सो सबसे पहले मैं इन स्टार्ट स्टॉप बटन का स्टाइल करता हूँ। यहाँ पे लेता हूँ मैं हाइट, कहाँ चला गया भाई, हाइट लेट्स से मैंने 80 पिक्सल ले लिया और विथ भी मैंने 80 पिक्सल ले लिया एंड बॉर्डर रेडियस मैंने 50% ले लिया है। एंड उसके बाद में हम लोग लेट्स से कलर ले लेते हैं और कलर लेंगे हम लोग लेफ्ट वाइट, बट अभी क्लियर हो चुका है तो उसके लिए हम लोगों को बैकग्राउंड लगाना पड़ेगा। स्टार्ट के ऊपर बैकग्राउंड कलर हम लोग लगा सकते हैं ग्रीन, मार्जिन रख सकते हैं हम लोग 20 पिक्सल, ग्रेट। सो अब मैं इसको उठा के यहाँ से पेस्ट कर सकता हूँ सी एस एस वाली फाइल के अंदर। सो मैं सी एस एस वाली फाइल के अंदर जाऊँगा, यहाँ पे मैं इसको तीन बार पेस्ट करूँगा। आप बोलोगे तीन बार क्यों, बताता हूँ। सबसे पहले स्टार्ट के लिए आप चाहो तो अलग अलग सी एस एस लिख सकते हो, जैसा भी आपको ठीक लगे। मैं ज़्यादा सी एस एस के ऊपर फोकस नहीं कर रहा, लॉजिक हमने समझ लिया। स्टार्ट डॉट स्टॉप, ये मैं क्लासेस बना रहा हूँ इनकी, और डॉट रीसेट, यहाँ पे मैं रेड कलर कर देता हूँ। यहाँ पे आप ऑरेंज वगैरह कुछ कर सकते हो, ऑरेंज कर देते हैं हम लोग इसको, और यहाँ पे हम लोग क्लासेस को ऐड कर देंगे। सो, सबसे पहले मैं यहाँ पे लगाता हूँ class name start stop and reset. अब देखते हैं क्या हमें घड़ी वाली फील आ रही है कि नहीं आ रही है। इसको भी आप चाहो थोड़ा सा कलरफुल कर सकते हो, it's totally up to you. जैसे मैं स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे टाइमर स्टार्ट हो चुका है, स्टॉप स्टॉप पे रुक चुका है। स्टार्ट कर सकता हूँ फिर से मैं, यहीं से स्टार्ट हो जाएगा। रीसेट भी कर सकता हूँ इसको, फिर से स्टार्ट कर सकता हूँ इसको, डायरेक्टली मैं रीसेट भी कर सकता हूँ इसको, ठीक है। सो स्टॉप कर लिया मैंने लेट से एक बार के लिए, फिर से मैं रीसेट कर सकता हूँ, जैसा मर्जी मैं चाहूँ उसको उस तरीके से मैं यूज़ कर सकता हूँ।
So that's all for this part. और अच्छा एक चीज़ और है, जैसे ये स्टार्ट हो जाता है डिसेबल हो जाता है, डिसेबल के ऊपर भी तो कलर करना है ना, तो डिसेबल के ऊपर थोड़ा सा कलर लगा देते हैं हम लोग। वो लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा, लगा देता हूँ डॉट स्टार्ट और यहाँ पे आएगा डिसेबल्ड, और डिसेबल के अंदर आप लोग चाहो तो ग्रे कलर कर देते हैं ना, पहले हमने ब्लू कलर रखा था, ब्लू कलर अच्छा नहीं लग रहा था, बैकग्राउंड कलर ग्रे कर देते हैं। सो, मैं स्टॉप करता हूँ, बार के लिए रिफ्रेश कर देते हैं, सीएसएस लोड हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पे बिल्कुल ग्रे कलर आ गया है, अब परफेक्टली काम कर रहा है, ठीक है। स्टॉप पे और रिसेट के ऊपर वो इनेबल हो जाता है। सो, इस तरीके से हम लोग स्टॉप वॉच बना सकते हैं। अगर आपको इसका कोड चाहिए तो मुझे बता देना, हम्म, हम्म, बता क्या देना, मैं इसका इसके अंदर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर एक लिंक ही डाल दूंगा इसको आ, मेरे गिटहब अकाउंट के ऊपर डाल के। And thank you so much for watching this video and please channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना।